अलो प्यारे बच्चो मैं प्रियांगबट्ट आपका स्वगत करता हूँ प्रियांगबट्ट मैट्स में तो कैसे हैं आप सब आप सब बहुत अच्छे हैं और बहुत ही अच्छे से तयारी कर रहाएं । तो उसी के regarding मैंने 11th class की maths की एक सीरीज स्टार्ट की है जिसमें मैं आपको trigonometry पढ़ा रहा हूँ वो उसी सीरीज का आज हमारा तीसरा lecture है इस class में मैं आपको exercise 3B पढ़ाने वाला हूँ ठीक तो exercise 3B के सारे question में cover करूँगा लेकिन यह जो exercise 3B यह दो पार्ट में आएगी आज पार्ट A है ठीक इसमें मैं आपको कुछ questions बताऊँगा और इसके बाद next part आएगा तो जो remaining question होगे वो मैं आपको बताऊँगा ठीक है students तो चलिए आज की class हम शुरू करते है तो देखिए आज की class बताने से पहले मैं आपको trigonometry का basic जो है वो बता चुका हूँ अगर अभी तक आपने उसको देखा नहीं है तो आप playlist में जाकर उस class को देख सकते हो उसमें पूरा मैंने trigonometry का basic बताया हुगा है तो आज 3B exercise शुरू करने से पहले मैं आपको वो formulas जो मैंने बताएं वो मैं revise करना चाहता हूँ ठीक है ताकि आपको भी याद हो जाए और यहाँ से आपको अगर कोई सवाल आता है तो वो easily आपको बन जाए ठीक है चली शुरू करते है तो देखे sin theta upon cos theta यह मैं आपको बता चुका हूँ क्या होता है 10 theta होता है cos theta upon sin theta क्या होता है cos theta होता है sin square theta plus cos square theta यह क्या होता है 1 होता है अब यहाँ से देखे आप क्या कर सकते हो अगर sin square को आप इस तरफ ले आओगे तो यहाँ क्या बचेगा cos square theta तो यहाँ आएगा sin तो काई मैं जाएगा minus में 1 minus sin square theta मतलब cos square theta को आप क्या लिख सकते हो 1 minus sin square theta सेम ऐसे ही sin square theta को आप क्या लिख सकते हो 1 minus cos square theta यह basic है मतलब आपको एक formula याद है तो दो formula आपको अलग से बन जाएंगे उसी तरह से देखिए 1 plus 10 square theta is equal to क्या होता है sec square theta अगर आप 10 को वहां ले जाओगे तो क्या जाएगा यह हो जाएगा sec square theta और plus sin 10 square theta क्या जाएगा minus में आजाएगा बराबर 1 मतलब 1 की जगा क्या लिख सकते है sec square theta minus 10 square theta ठीक है और अगर आपको 10 की value निकालना है कि 10 square theta की value क्या आएगी तो 10 square theta बराबर क्या होता है sec square theta minus 1 इस तरह से एक formula यह हो गया तो उससे आप दो formula और भी निकाल सकते हो सेम ऐसा ही यहाँ पर भी कर सकते हो आप इसी की according तो आपको अगर cot square theta की value चाहिए है तो cot square theta यहीं रहेगा और 1 वहाँ चला जाएगा तो क्या जाएगा cosec square theta minus 1 ठीक है और अगर 1 is equal to निकालोगा तो cot को यहाँ ले आना क्या हो जाएगा cosec square theta minus cot square theta is equal to क्या हो रहा है बन हो रहा है अगर यहाँ से आप साइन थीटा की value निकालना चाहोगे तो क्या जाएगी साइन थीटा is equal to one upon cosec theta ठीक है उसी तरह से यहाँ से देखिए cos theta into sec theta one होता है यहाँ से अगर sec theta निकालोगी या cos theta निकालोगी तो यह जो quantity upon में आ जाएगी तो sec theta is equal to one upon cos theta अगर cos निकालोगी तो cos theta is equal to one upon sec theta सेम यहाँ से भी अगर निकालना है cot theta निकालना है तो क्या होता है वो one by ten theta ठीक है और ten theta निकालोगी तो one upon cot theta क्यों हो यहाँ पर यह जो dot है यह into का sign है जब यहाँ into से यहाँ लाओगे तो क्या हो जाएगा इसलिए मैं आपको यह बहुत अच्छे से बता दे रहाँ डिवाइज भी हो जाएगा चलिए आगे देखते हैं यह formula 10th class के हैं इनका भी आपको आगे use करना पड़ेगा तो यह भी आपको याद होना चाहिए यह 10th class के formula हैं तो देख लीजे इनको a plus b का whole square क्या होता है a square plus b square plus 2ab a minus b का whole square क्या होता है a square plus b square minus 2ab a square minus b square क्या होता है a minus b into बीच में क्या है into a plus b ठीक है, a cube plus b cube, इसको कहते है, लिखा जाता है, इसका formula क्या होता है, बराबर, a plus b, बीच में कोई sign नहीं, मतलब into a sign है, तो a plus b into, एक अगले bracket में, a square plus b square minus a b, ठीक है, next, a cube minus b cube is equal to a minus b, into bracket में a square plus b square plus a b, देखिए, a cube plus b cube, जब यहाँ plus आएगा, तो यहाँ plus से सुरुवात करन a plus b, फिर a square plus b square, minus आएगा, यहाँ पर, जब प्लस आगया, तो यहाँ minus आएगा, वैसे a cube minus b cube है, तो यहाँ minus है, तो माइनस से सुरुवात करना, a minus b, यह दोनों तो सेम ही रहतने है, a square plus b square, लेकिन यहाँ का sign change होगा, तो minus एक बार आ चुका है, तो यहाँ क्या जाएगा, इस तरह से आपको यह basic formula याद होना चाहिए, तब ही आप trigonometry में survive कर पाओगे, ठीक है, तो चलिए, यह basic formula आप screenshot ले लिजे और बहुत अच्छे से इनको याद करिए, अब हम exercise के question शुरू करते है, ठीक है, चलिए, देखते हैं, पहला question, यह देखिए, first question लिखा हुए, क्य plus cosec, square theta plus 2, तो यह proof करने, तो exercise 3B में सारे जो सवाल है, वो कौन से हैं, वो proof करने वाले सवाल, ठीक है, कैसे सवाल है, proof करने वाले, मतलब यह जो side कहलाता है, इसको बोलते हैं, LHS, left hand side, और इसको क्या बोलते हैं, RHS, right hand side, तो देखिए students, आप इस तीज के लिए independent हो, कि आप LHS लेके चलो, तो RHS ले आओ, या RHS लेके चलो, तो LHS ले, इसमें कोई बात दता नहीं है, कि आपको LHS ही लेना है, और RHS पे ही पहुँचना है, ठीक है, और यह भी बात दता नहीं, कि RHS ही लेना है, और LHS पे पहुँचना है, मतलब left hand side ले value दीव होती है, ज्यादा तर वो direct answer ही दिया होता है, ठीक है, ऐसा नहीं कि इससे हम यहां नहीं पहुच सकते हैं, पहुच सकते हैं, लेकिन यह जो value होती है, यह answer होती है, ठीक है, ज्यादा तर question में, हर question में नहीं बोल रहा हूँ, ज्यादा तर question में, यह question हो गया और यह answer, तो question से answer में पहुचना आसान होता है ठीक है इसलिए हम LHS से कहा जाते हैं RHS की तरफ लेकिन अगर आपको answer दे दिया जाए तो आप question पे पहुचना थोड़ा कठेन होता है इसलिए RHS ज्यादा तर हम नहीं लेते हैं क्योंकि यह answer है और answer से प्रश्ण में जाओगे तो उसमें ज्यादा दिक्कत होगी solve करने में लेकिन question से answer में जाने में ज्यादा दिक्कत नहीं होती है इसलिए हम ज्यादा तर क्या लेकर चलते हैं LHS लेकर चलते हैं ठीक है चलिए बागया समझ में आपको अब देखिए यहां पर क्या solve कर सकते हो हम LHS ले लेते हैं हमारा यह LHS दिय होना बहुत जरूरी है यह होता है formula अब इस चीज को हम क्या लिख सकते है एक क्या है साइन थीटा बी क्या है को सेक थीटा यहां लिख दो हो गया हुद का टू ए मतलब साइन थीटा इंटू को सेक थीटा अब मैंने अभी आपको formular बताया है तो साइन टेंटू को सेक थीटा क्या होता है बन होता है तो लुग इंटू अन कितना हो जाएगा दो जाएगा लुग तो देखिए हागै ना सए स्प्वेर्ड थीटा प्लस पॉसाय् किस्वूर्ट धीटा मत्लब एक कुट्टिटी को दूसरी कुट्टिटी में कैसे चेंज करना है, सिर्व इतना ही सिखाया जाता ठीक है, अज़र इस रासी को आपको यहां तक कैसे पहुचाने, यही trigonometry में होता है, यह बिना parmules के नहीं हो सकता, इसलिए आपको trigonometry का basic देखना बहुत ही जरूरी है, इसलिए मैंने basic class बहुत अच्छे से पढ़ाई है, और बहुत अच्छे से उसको detail में बता है ताकि अगर आप बेस समझ जाओ तो आपको इन सवालों में दिक्कत ना हो अब देखो इस सवाल को अगर आपको formula पते हैं तो आप कितने 15 सेकेंड में लगा सकते हो ठीक है इसलिए next सवाल देखते है यह question देखिए students सुछ की पढ टीटा मैनस साइंगा फॉर थीव करना है 1-2 स्कोर थिटा है किया को स्कुरूर 4 तीटा इसे को स्कूर करना हैवं हम क्या लिगते हैं एलश ठीक है कॉस्किपावर 4 तीटा मैंनस wisely चेlles एक हम जबेश्चल बर्कॉल करके ट्रांस्पर्ण करके टाहू इसको मैं पहुंचने यहां पहुंचने है तो यहot मैं क्या लिखता हों? cos square theta मैं इसको इसका square लिख देता हूं. माइनस sin square theta मैं इसको square लिख देता हूं. इसका क्या मतलब हुआ? इसका आप square करो यहाँ यहाँ पावर 2 x 2 2 4 हो जायगा. मतलब यही पर यहाँ पर भी इस चीज़ को है आधे सकते अब देखें यह क्या धिखरे या यह भी लिखेंग भी फिर यहां पर एय विकивает यह क्या दिखें पूरा है को स्क्वाइर थीटा, पूरा A है, अब तो A की पावर यहां स्क्वेर आएगा, और B क्या दिया है, साइन स्क्वेर थीटा, अब इस चीज को हम ऐसा लिख सकते हैं, जब ऐसा लिखोगे, क्या जाएगा, कॉस स्क्वेर थीटा, प्लस साइन स्क्वेर थीटा, है न, एक ब्रैकेट में, और यहां पर, कॉस स्क्वेर थीटा, माइनस साइन स्क्वेर थीटा, ऐसा लिख सकते हैं, यह अभी आपन जानते हैं, कॉस स्क्वेर थीटा, प्लस साइन स्क्वेर थीटा होता है, यह इन टू में आ गया, अब देखिए, कॉस स्क्वेर थीटा की वैलू मैं आपको बता चुक का हूँ, sin square theta plus cost square theta पर आब 1 होता है, तो चब आप cost square flan risque value निकालोगे तो क्या हैगी हो, 1 minus sin square theta और यह है minus sine square theta इसारा खेल formula है, formula यहा दें तो आपको सवाल बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है? अब better than to koie मतलम नहीं होता है, है न, one minus sin square theta plus माइनस साइनस करती है यह समझ लीजिए यह लिखा हुआ है माइनस का चार माइनस का चार तोनों मिलकर क्या हो जाएंगे माइनस माइनस वाले जब भी साथ में होते हैं तो क्या करते हैं हम उनको जोड़ देते हैं और चिन माइनस कही आता है तो यहां एक साइनस क्वेरल एक लियर हो गया अब अगला सवाल देखते हैं ये question देखिए sine cube theta plus cos cube theta हमको ये prove करने है इसमें formula आप देख रहे हो a cube plus b cube का लग रहा है क्या होता है वो a plus b और a square plus b square minus a b ये formula है इसको जमा दिजिए इसमें lhs लेकर चलना हम इस formula में अगर जमाएंगे तो क्या जाएगा, sin theta plus cos theta, ठीक है, bracket में आपकर क्या जाएगा, sin square theta plus cos square theta minus, sin theta into cos theta, यह हो जाएगा, one minus sin theta into cos theta, ठीक है, यह आपका answer दिखने लगा होगा, आपको, हम LHS लेकर चले थे और RHS हमको मिल गया, ठीक है, यह आगया हमारा LHS, ठीक है अगला सवाल देखते हैं, यह question देखी, student बहुत ही अच्छा सवाल है, यह लेकर चलना है और यह प्रूब करना है, ठीक, तो इसमें हम LHS लेकर चलते हैं, इसको मैं लिख देता हूँ, sin square theta, इसकी power 3, plus, इसको लिख देता हूँ, cos square theta, और इसकी power 3, यह क्या दिखने लगा, a cube, plus b cube, इसको क्या लिखा जा सकता है, a plus b, a पूरा क्या है, sin square theta, b पूरा क्या है, cos square theta, तो a plus b, इसकी power 3, मतलब sin square theta, और उसका b square, यहाँ पर आप करली bracket लगा लो, plus b square, b square मतलब b की value cos square theta, और उसका b square, minus, क्या जाएगा, a b, a है sin square theta, और b है cos square theta, ठीक है, अब यह हो जाएगा, one, यहाँ इन two में आ जाएगई, इसका meaning क्या हो जाएगा, sin की power 4 theta, और यहाँ क्या हो जाएगई, cos की power 4 theta, माइनस का हो गया, sin square theta, into cos square theta, ठीक है, इत्ता समाझ में आया है, one and two में इसका कोई मतलब नहीं, अब देखिए, यह जो लिखा हुआ है, इसको मैं क्या लिख सबता हूँ, इस चीज़ के लिए मैं आपको एक अलग से formula बताता हूँ, जैसे लिखा हुआ है, a plus b का whole square लिखा हुआ है, ठीक है, तो आप इसको क्या लिखते हो, a square plus b square और plus 2ab, यह लिखते हो, अगर आपको खाली इसकी value निकालना हो तो क्या करोगे, आप इसको यहाँ transfer ले जाओगे, यह ना, तो plus से है तो काई में आ जाएगा, minus में, a plus b का whole square, minus 2ab, बरावर क्या हुआएगा, a square plus b square, ठीक है, मतब a square plus b square को आपको क्या लिख सकते हो, a plus b का whole square minus 2ab, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर, साइन की पार 4 theta को फिर से हम ऐसा लिख देते हैं, sin square theta का whole square, plus cos square theta का whole square, minus sin square theta और यह हो जाएगा, cos square theta, ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है, अब आप देख रहे हो, यह क्या है, यह अपने आप में क्या है, यह a square, पूरा a क्या है, sin square theta, तो a और यह square, यह क्या है, b square, a square plus b square, इसकी जगाँ आप क्या लिख सकते हैं, a plus b whole square minus 2ab, मतलब a plus b का मतलब, a की value है, sin square theta, b की value है, cos square theta, अब नहीं लिख दिया, sin square theta plus cos square theta square power square, है ना, और minus 2ab का मतलब, minus 2 into a की value है, sin square theta, और b की value है, cos square theta, यह जो है, यह term extra है, तो minus sin square theta, यह हो जाएगा, cos square theta, sin square theta plus cos square theta होता है, one, one का square करोगे, तो one ही आएगा, यह minus का 2 sin square theta है, और यह minus का sin square theta cos square theta है, मतलब यह one है, देखिँ, दौनों quantity x ही है, यहां minus को 2 है minus कबन है दोनो minus minus वाले हैं तो जुड़ जाएंगे तो minus का 3 और 7 में क्या है sin square theta cos square theta ठीक है तो LHS लेकर चले थे देखिए RHS की बराबर आगया आगे समय में चलिए आगे बढ़ते हैं इस सवाल को देखिए students बहुत important सवाल है देखिए sec square theta अभी मैं आपको बता कर आचुका हूँ कि 1 plus 10 square theta is equal to क्या होता है sec square theta तो sec square theta की जगा क्या लिख लो आप 1 plus 10 square theta बीच में into उसे की square theta का formula क्या होता है 1 plus 4 square theta अब क्या है multiply कर दो इसका बस आजाएगा answer पहले 1 का करेंगे तो इस पूरे में होगा 1 into 1 plus 4 square theta ठीक है बीच में फिर काई का साइन plus का फिर किसका करना है 10 square theta का किसमें करना है पूरे quantity में तो 1 plus 4 square theta यह multiply करने का rule होता है जब भी दो number आपको bracket में दियो पहले number का पूरे bracket में multiply फिर यह जो बीच में जो sign हो आ जाएगा तो इसके बाद दूसरी quantity फिर पूरे bracket में multiply ठीक है तो इसको solve कर लिए जो 1 का करोगे तो वो ही आ जाएगा यह ना 1 plus 4 square theta यहां करोगे तो 10 square theta प्लस इसमें करोगे तो 10 square theta 4 square theta ठीक है यह क्या हो गया 1 plus यह सेम आजाएगा यह देखिए इसको मैं क्या लिख सकता हूँ 10 theta और into quad theta इस पूरे का square लिख सकता हूँ यह बीच में into का sign है पूरे का square मतब इसका भी square और इसका भी square आप देखो 10 theta 1 होता है 1 का square करोगे तो 1 ही आएगा 1 यहां भी 1 यह 1 और यह 1 जुड़ जाएगा तो कितना हो जाएगा 2 plus यह बीच वाली quantity में लिख देता हूँ क्या थी quad square theta plus 10 square theta देखिए तो RHS आगे न सारी formula का ही खेल है अगर आप formula को बहुत अच्छे से तयार कर लेते हो quad theta की value क्या होती है अभी बता कर आ हूँ मैं quad theta होता है क्या cos theta और बड़े sin theta ठीक है यहां into है sec को क्या लिख सकते है 1 upon cos है ना minus यहां पर cos theta और cos sec की value क्या होती है 1 upon sin theta इसका square लगा हुआ है चलो इसको रहें दे cos से cos कड़ गया तो 1 upon sin अच्छा यहां भी square है 1 upon sin का मतलब क्या होता है cos sec square theta minus cos upon sin का क्या मतलब होता है cot square theta देखे यह बुरी value मैं आपको अब भी बताकर आ चुका हूँ यह formula होता है इसकी value क्या होती है 1 तो हम RHS तक पहुंच गया है बहुत ही असान सवाल है चली आगे बढ़ते हैं इस सवाल देख रहे हैं आप इसको हमको यह प्रूप करना है तो sin और cos कभी भी change नहीं करो आप जब भी cot और 10 दिखाई दे तो आप उसको change करो क्योंकि cot और 10 की formula sign और cos के टम में होते हैं ठीक है यह क्या हो गया चलीए यह तो होगया sign A plus cos A यह हमारा sign A cos A होगया बीच में into cot की value cos A upon sign A यहां क्या जाएगा plus 10 की value sign A upon cos A यह होती है ठीक है LCM लेलो इसका multiplied यहां इसका यहां और इसका यहां यहां बीच में into है यह हो जाएगा cos square A plus यह हो जाएगा sin square A upon sin A into cos A यह होगया sin square theta plus cos square theta क्या होता है 1 होता है 1 upon क्या हो जाएगा sin A cos A ठीक है और into में क्या था sin A plus cos A अब इस quantity का आप पहले sin A में multiplied करो फिर सी quantity का cos A में करो तो देखी कैसा हो गई sin A इसमें करोगे तो क्या जाएगा यह बटे में sin A cos A बीच में plus का sin लगा लो फिर cos A में करोगे तो क्या जाएगा sin A cos से sin से sign कर गया यहां cos से cos कर गया 1 upon cos क्या होता है देखो यह होता है sec की plus 1 upon sign क्या होता है यह होता है cos sec अगे न अंसर यह ही RHS है चलिए आगे साँच में आगे बढ़ते हैं यह सवाल देखिए इसमें हमको एक प्रूफ यह करना इप्रूफ यह करना बहुत आसान है बिलकुल देखिए आसानी से बताता हूं मैं आपको stack A minus 10 A इसकी बट्यम क्या लिगा पान लिगा इसमें आप कर दो यह लेके आनान हमको आप इसी का multiplied कर दो और divide कर दो सीधे इसी quantity का आप सीधे क्या कर दो multiply.divide ठीक तो हमने इसी quantity का multiply.divide कर दी है अब देखो यह A minus B है और into A plus B है क्या होता है A minus B into A plus B क्या होता है A square minus B square मतलब stack square A minus 10 square A नीचे क्या जाएगा stack A plus 10 A stack square A minus 10 square A मैं आपको बता चुका हूँ क्या होता है 1 upon यह 1 होता है तो 1 हो जाएगा तो यह क्या जाएगा 1 upon stack A plus 10 A देखिए एक proof हो गया second वाला किसी करना है यह sign और cos के time में तो इस stack और 10 को sign और cos के time में बना सकती हो आप बहुत आसान है stack को लिखो 1 upon cos A ठीक है और 10 क्या होता है sign A upon cos A ठीक दोनो एक से हैं तो यह common आ जाएगा cos A उपर क्या जाएगा 1 minus sin A तो देखिए एक proof यह हो गया चली आगे समय में आगे बढ़ते हैं अगला सवाल चली next सवाल देखिए यह सवाल दिया हुआ है तो तो यह proof करना है यह बहुत important सवाल है कई बार exam में आपको देखने मिलेगा important है इसको बहुत अच्छे से notes बना लीजेगा इस सवाल के exam में बूचा जाता है इस question इस सवाल में देखिए हमको यह LHS लेके चलना है और RHS पे पहुँचना है ठीक तो simple है आप इसका LCM ले लो इसका multiplex यहां कर दो इसका यहां कर दो इसका अपस में कर दो simple तो आपने किया क्या cosec A इसमें किसका कुणा कर रहा हो cosec A plus 1 इसका यहां पर plus का है cosec A और cosec A minus 1 यह देखिए मैं इसते भी shortcut matter बताता हम सबसे सही करो आप cosec के दोनों में तो इसको common ले लो बहुत ही आसान cosec के common तो क्या बच्छा 1 upon cosec A minus 1 और plus यहां क्या बच्छा 1 upon cosec A plus 1 यह बच्छा आप यहां LCM ले लो यहां multiplied यहां और इनका आपस में यहां यह क्या हो जाएगा क्यों हो जाएगा cosec of A तो इसका multiplied करोगे यहां तो cosec 1 में करोगे तो वही आजाएगा यहां करोगे तो भी वही आजाएगा cosec A minus 1 ठीक है अच्छा नीचे multiplied करने भी क्या आएगा देखिए A minus B और यह है A plus B तो क्या हो जाएगा A square minus B square मतलब cosec A का square minus 1 का square यह minus 1 यह plus 1 यह cancel हो गया cosec A plus cosec A क्या हो जाएगा 2 cosec A यह cosec of A into यह हो जाएगा 2i's of cosec A upon cosec square theta minus 1 मैं आपको बता चुका हूँ क्या होता है cot square theta A है तो A यह हो गया क्या 2 हो गया A यह हो जाएगा cosec A into cosec A क्या हो जाएगा cosec square A upon क्या आगया cot square A अब आपको answer दिखने लगा होगा यह हो गया 2 cosec square A को आप क्या लिख सकते हो 1 upon sin square A ठीक है और cot को क्या लिख सकते हो cot square A को इसको लिख सकते है cos square A upon sin square A लिख सकते हैं लेकि जब यह उपर जाएगा तो multiplied में जाएगा यहां मैंने multiplied में लिख दिया जब यह उपर जाके multiplied में होता है तो इसका sin जो यह number A change हो जाता है नीचे वाला उपर उपर वाला नीचे तो यह जाएगा sin square A upon cos square A sin square से sin square कड़ गया क्या बचा 2 upon cos square A और upon 1 upon cos क्या होता है गोता है sec तो twice of sec square A यह होगी हमारा RHS ठीक है यह लेकर चले थे हम यहां पर पहुँच गे थे ठीक यह सवाल बहुत important है इसको आप बहुत अच्छे से notes बना लीजिएगा बार-बार exam में पूछा जाता है चलिए अब अगला सवाल देखें यह question देखें students LHS लेकर चलना है RHS पर पहुँचना है तो LHS लेते हैं ठीक है court को लेको सीधे 1 upon 10 1 upon 10 A प्लस इसको रहने दो 10 B ठीक है यहां पर भी court को लेको लेको 1 upon 10 B प्लस यह क्या होगा 10 of A ठीक अब इसका LCM लोगे तो यहां multiplied और इसका लोगे तो यहां multiplied क्या जाएगा देखो यह जाएगा 1 plus 10 A into 10 B प्लस प्लस 10 of A ठीक और यहां इसका multiple करोगे तो क्या जाएगा 1 plus 10 A into 10 of B क्या जाएगा 10 of B देखिए जब भी ऐसा लिखा हो ऊपर वाली quantity को ऊपर वाले से आप cancel कर सकते हो या फिर आपको नहीं करना तो आप यहां उपर ले जाना तो यह जो quantity यह बदल जाएगी तब आप करोगे तो भी cancel हो जाएगा 1 plus 10 A 10 B 1 plus 10 A 10 B cancel हो गया यह क्या है 1 upon 10 A और उसके भी बटे में क्या है 1 upon 10 of B जैसा लिखा है अब आप इस ऊपर ले जाओ तो 1 upon 10 A ठीक है यह 1 upon 10 B है तो 10 B upon A 1 हो जाएगा तो देखी क्या हो गया 1 upon 10 क्या होता है यह होता है cot cot A और into 10 तो हम LHS लेकर चले थे और RHS हमने prove कर दिया ठीक है यह हो जाएगा इसका answer तो आगे समझ में students इस class में मैंने 10 questions करा हैं अब जो इसी exercise का अगला जो part है next part जो आएगा उसमें बागी के question में आपको cover करा दूँगा ठीक तो चलिए आज की class हम यही करम करते हैं so thanks for watching for more updates please like share and subscribe